दोस्तों नमस्कार, आज की इस नए वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Google pay एप्लीकेशन से bijli bill कैसे पे करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखते रहिए क्योंकि हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में सारा डिटेल बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको Google pay से bijli bill जमा करने के लिए Google pay एप्लीकेशन ओपन करना। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। इसके बाद यहाँ पे होम पेज पे जब आप आ जाएंगे, आने के बाद आपको एक बिल का एक ऑप्शन दिखेगा, जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो जहाँ पे आप मोबाइल रिचार्ज, Electricity भी आप पे कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि बिजली का बिल कैसे पे करते हैं। तो सबसे पहले आपको Electricity पे आपको क्लिक कर देना है और ऐसा करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे आपको कंपनी खुलेंगे। जिस भी कंपनी का आप बिजली यूज कर सकते हैं उस कंपनी को यहाँ पे आप एक बार ढूंढ लीजिए, यानी कि खोज लीजिए। तो जैसे ही आप ऊपर करते जाएंगे बहुत सारे आपको कंपनी आते जाएंगे, जैसे north Bihar power, south Bihar power, बहुत सारे आपको कंपनी मिलेंगे। अगर किसी कंपनी का नाम जानते हैं तो आप ऊपर में सर्च भी कर सकते हैं। जिस भी कंपनी का हम बिल यूज करते हैं वो है नॉर्थ बिहार पावर, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अगर आप साउथ बिहार पावर का यूज करते हैं तो सेम प्रोसेस है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आपको बोला जाएगा Link अकाउंट, तो यहाँ पे आपको एक Link अकाउंट करना है, तभी आपको जो है समय समय पे bijli bill कितना आया है वो भी आपको दिखेगा और तभी आप समय समय पे पे भी कर सकते हैं। तो लिंक करने के लिए आपको सी ए नंबर की ज़रूरत पड़ेगा और जिसके नाम से bijli bill है वो भी आप दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, ये ऑप्शनल है। तो सी ए नंबर वो होता है जो कि कंज्यूमर नंबर, जो आपके bijli bill जिस समय लिए होंगे उस समय आपको सी ए नंबर दिया होगा, तो वो आपको यहाँ पे इंटर करना है, यानी कि कंज्यूमर नंबर यहाँ पे आपको इंटर करना है। इसके बाद निक नाम में आपको एक ऑप्शनल है, तो यहाँ पे दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे निक नाम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। निक नाम इंटर करने के बाद यहाँ पे Link अकाउंट पे क्लिक करेंगे और ऐसा करने के बाद आपके सामने में एक फिर से रिव्यू पेज आएगा, सी ए नंबर और आपका जो नाम यहाँ पे निक नेम इंटर करना है वो यहाँ यहाँ पे आपको बोला जाएगा Link अकाउंट पे क्लिक करने के लिए। जैसे ही आप Link अकाउंट पे क्लिक करते हैं तो आपका अकाउंट जो है लिंक हो जाता है और यहाँ पे नॉर्थ बिहार पावर का एक लोगो भी दिख जाता है। तो यहाँ पे आपको दिखा दिया जाता है कि आपका कितना bijli bill आया है और कितना आपको पे करना है। मेरे स्क्रीन में देख सकते हैं यहाँ पे मेरे को चार सौ अट्ठाईस रुपया bijli bill pay करना है। तो यहाँ पे मुझे बता भी दिया है कि यहाँ पे आपका इतना बिल आया है, तो यहाँ पे आप डेट भी देख सकते हैं। तो अगर आपको बिल पे करना है, जैसे कि मेरा चार सौ अट्ठाईस आया है, तो पे बिल पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऐसा करने के बाद आप यू पी आई से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं और भी बहुत सारे मेथड है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका मर्जी है कि आप किस तरीके से पेमेंट करना चाहते हैं, या यू पी आई से करना चाहते हैं तो आप यू पी आई से भी आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस मिल गया होगा। तो यहाँ पे पे बिल पे क्लिक करके आप पे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अगर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेशन वीडियो लगा होगा तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा सकते हैं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। धन्यवाद।